नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप CTET upper primary Sanskrit pedagogy के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। Upper primary Sanskrit pedagogy series की ये प्रमुख चौथी वीडियो है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, भाषा शिक्षण संदर्भे राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 इत्यस्य किम कथनम सत्यम, यानी कि हमसे ये कहा जा रहा है कि भाषा के शिक्षण के संदर्भ में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा यानी NCF 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि सर्वे छात्राः आंग्ल भाषां उच्चोन्मुख गत्यर्थम शिक्षति, यानी कि सभी बच्चे जो हैं वो आंग्ल भाषा के माध्यम से उच्च कक्षा की तरफ आगे बढ़ेंगे, यानी कि शिक्षा का माध्यम आंग्ल भाषा अंग्रेजी भाषा को बताया जा रहा है, जो कि विकल्प गलत है, क्योंकि NCF 2005 ये कहती है कि बच्चे जो हैं अपनी मातृभाषा से प्रारंभ करके अन्य भाषाओं को सीखेंगे। ठीक है, तो ये विकल्प गलत हो गया क्योंकि आंग्ल भाषा की बात कर रहा था, अंग्रेजी भाषा की बात कर रहा था, मातृभाषा की बात नहीं कर रहा था, उत्तर गलत हो गया। ठीक है, चलिए तीसरा दिया गया, सर्वे छात्रा राज्येन निर्धारित्याम माध्यम भाषायाम विद्यालयी शिक्षा प्रारंभन्ते, यानी कि कहा जा रहा है कि सभी बच्चे अपने राज्य द्वारा निर्धारित माध्यम की भाषा में विद्यालयी शिक्षा प्रारंभ करेंगे। तत्पश्चात यथासंभव अनेका भाषा शिक्षन्ति, और उसके बाद अनेक भाषाओं को सीखेंगे। तो ये भी विकल्प निगेटिव है क्योंकि राज्य की द्वारा निर्धारित जो भाषा है वो अलग हो सकती है और बच्चे की मातृभाषा अलग हो सकती है। जैसे कि मान लीजिए उत्तर प्रदेश में कोई एक सरकारी विद्यालय है जिसमें राज्य की भाषा के तौर पर अगर हम लोग हिंदी को देखें, लेकिन मान लीजिए केरल के एक बच्चे का उसके माता पिता का कहीं ट्रांसफर यूपी में हो गया और वो हिंदी लैंग्वेज को नहीं जानता है, तो आप उसको बाध्य थोड़ी कर सकते हैं कि आप उसको हिंदी में ही पढ़ाएं या फिर बच्चा अपने आप को हिंदी में एक्सप्रेस करे। यहाँ पर बहुभाषिकता ये कहती है, मातृभाषा आधारित बहुभाषिकता ये कहती है कि बच्चे को उसकी मातृभाषा में बोलने का मौका दीजिए, उसका जो भी मदर टंग है, जाहिर सी बात है केरल का बच्चा है तो हिंदी तो जानता नहीं होगा, तो उसको उसकी मदर टंग में आप बोलने का मौका दीजिए और धीरे धीरे विद्यालय के संपर्क में आने की वजह से वो विद्यालय की औपचारिक भाषा और अन्य भाषाओं को सीखेगा। यहाँ पर माध्यम की भाषा राज्य के द्वारा निर्धारित करने की बात की जा रही थी, इस वजह से निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, सर्वे छात्राः राज्यस्य भाषाम आंग्ल भाषाम तथैकम विदेशी भाषा शिक्षन्ति, यानी कि कहा जा रहा है कि सभी बच्चे राज्य की भाषा आंग्ल भाषा यानी अंग्रेजी भाषा और विदेशी भाषा को सीखते हैं। तो ये भी विकल्प निगेटिव है क्योंकि बच्चे की मदर टंग का बात ही नहीं कर रहा है। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर 1 देखिए, सर्वे बालकाः विद्यालयी शिक्षां मातृभाषायां प्रारंभन्ते, यानी कि सभी बच्चे अपनी विद्यालय की प्रारंभिक शिक्षा मातृभाषा से प्रारंभ करके यावत ते 10 वर्षीयां शिक्षां पूर्णा कुर्वन्ति तावत् ते द्वय अथवा अधिकाः भाषाः योजयन्ति, यानी कि प्रत्येक बच्चे अपनी विद्यालय की प्रारंभिक शिक्षा मातृभाषा से शुरू करके जब वो 10वीं कक्षा अपनी कंप्लीट कर रहे होंगे तब वो दो भाषा या फिर दो से अधिक भाषाओं को सीखेंगे। ये होता है मातृभाषा आधारित बहुभाषिकता। ऑप्शन नंबर 1 NCF 2005 के अनुसार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषा कक्षायाम साहित्य शिक्षणस्य प्रयोजनम अस्ति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि भाषा की कक्षा में बच्चों को साहित्य पढ़ाने का क्या प्रयोजन होता है, क्या उद्देश्य होता है। चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है पश्चात काले स्वयं लेखक रूपेण कार्यम, यानी कि ये कहा जा रहा है कि बच्चे स्वयं लेखक के रूप में कार्य कर पाएं इसलिए साहित्य पढ़ाया जाता है। तो ये विकल्प निगेटिव है, ऐसा कोई भी उद्देश्य नहीं होता है। तीसरा देखिए, नैतिक मूल्यानाम विकासः लेखक विषय तस्य कालस्य कृति नाम च ज्ञानम, यानी लेखक के विषय के बारे में, उसके काल से संबंधित उस समय के बारे में जानने की बात की जा रही है और नैतिकता के विकास के लिए साहित्य पढ़ाया जाता है, ये कहा जा रहा है। तो ये विकल्प निगेटिव है क्योंकि साहित्य पढ़ाने का जो मेन उद्देश्य है वो हमसे पूछा जा रहा है, नैतिकता विकास करना ये सब गौण उद्देश्य होता है साहित्य पढ़ाने का। ठीक है, चलिए पहला विकल्प देखिए, भाषा अधिगम, यानी कि भाषा सीखने के संदर्भ में कहा जा रहा है। चिंतनम यानी कि क्रिटिकल थिंकिंग करने की बात की जा रहा है, और व्याकरण विकासाश्च यानी कि कहा जा रहा है कि केवल लैंग्वेज सीखने के लिए, व्याकरण सीखने के लिए ही बच्चों को साहित्य शिक्षण पढ़ाया जाता है। तो ये भी विकल्प निगेटिव है। बच्चों को व्याकरण साहित्य से जोड़ करके जरूर पढ़ाया जाता है, जैसे कि कहानी के माध्यम से हो गया, एकांकी के माध्यम से हो गया, नाटक के माध्यम से हो गया, व्याकरण के विभिन्न नियमों को बताया जाता है। अलग से बच्चे को व्याकरण नहीं बताया जाएगा। लेकिन पहला जो विकल्प था वो केवल लैंग्वेज पर ही फोकस कर रहा था, बच्चे को केवल व्याकरण सिखाने पर जोर दे रहा था, जो कि विकल्प गलत है क्योंकि साहित्य का मतलब सिर्फ और सिर्फ व्याकरण सिखाना नहीं है, बल्कि ऑप्शन नंबर 2 में देखिए भाषा अधिगम। भाषा अधिगम में अब देखिए दो चीज होती है, एक भाषा अर्जन और होता है भाषा अधिगम होता है। भाषा अधिगम का मतलब ही ये होता है कि व्याकरण के नियमों के अंतर्गत भाषा को सीखना। तो कहीं ना कहीं यहां भाषा अधिगम की बात की जा रही है, यानी इसमें व्याकरण छुपा हुआ है। इसके साथ ही साथ संस्कृति ज्ञान वृद्धि, यानी कि जो साहित्य होता है वो हमें हमारी संस्कृति से परिचित कराता है, उसकी बात कर रहा है, और सामाजिक ज्ञान वृद्धि। ऑप्शन नंबर 2 यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, किम साधनम मुद्रण भाषा संपन्न पर्यावरण निर्माणे सहायकम भवति, यानी कि हमसे ये कहा जा रहा है कि किन साधनों की मदद से, कौन से ऐसे साधन हैं जो कि कक्षा में मुद्रण भाषा संपन्न पर्यावरण निर्माण करने में सहायता करेंगे। सबसे पहले तो ये समझिए कि मुद्रण भाषा संपन्न पर्यावरण निर्माण होता क्या है। मुद्रण का मतलब होता है प्रिंट करना, भाषा का मतलब होता है लैंग्वेज सिखाने के लिए, और संपन्न का मतलब होता है इनरिच, और पर्यावरण का मतलब होता है इन्वायरमेंट, यानी कि लैंग्वेज इनरिच इन्वायरमेंट की बात की जा रही है। लैंग्वेज इनरिच इन्वायरमेंट यानी कि विद्यालय की कक्षा में विभिन्न प्रकार के पोस्टर्स लगाए गए रहते हैं, दीवारों पर पेंटिंग की गई रहती है, स्कूल के बाउंड्री पर विभिन्न प्रकार के पेंटिंग्स की गई रहती हैं जो कि बच्चे को लैंग्वेज सीखने में मदद करती है। जैसे कि देखिए बच्चे को यहाँ पर एक फिश का चित्र बना रहता है, यानी मछली का चित्र बना रहता है और इसके आगे एफ लिखा रहता है और हिंदी में इसी को म लिखा रहता है। यहाँ पर एफ यानी कि फिश और म यानी कि मछली। ये बच्चा मछली अपने परिवेश में देखा हुआ है, अपने परिवेश से जोड़ते हुए उसको हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज सिखाने की मदद की जा रही है। इसी को बोला जाता है मुद्रण भाषा संपन्न पर्यावरण, यानी कि प्रिंट रिच इन्वायरमेंट की बात की जा रही है। यानी दीवालों पर पोस्टर के माध्यम से विभिन्न प्रकार के बच्चे को इनपुट दिया जा रहा है ताकि वो लैंग्वेज को सीख पाए। यही विकल्प को ध्यान में रख करके हम लोग ऑप्शंस को ढूंढेंगे। ठीक है, चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि प्रत्येकम कक्षायाम मुद्रण यंत्रस्य व्यवस्था, यानी कि कहा जा रहा है कि प्रत्येक कक्षा में प्रिंटर की व्यवस्था। तो यहां पर प्रिंटर का कोई रोल ही नहीं है। जो कुछ भी मैं बता रहा हूं वो आपको विद्यालय के दीवारों पर पेंटिंग होता है। आप किसी भी प्राइमरी स्कूल में चले जाइए, सरकारी या फिर प्राइवेट, आप लोग देखेंगे ही देखेंगे उनकी बाउंड्री से लेकर के कक्षाओं में विभिन्न प्रकार के कार्टून्स बने होते हैं, विभिन्न प्रकार के अल्फाबेट्स लिखे गए रहते हैं, विभिन्न प्रकार की चीजें पेंटिंग की गई रहती है। उसी को हम लोग प्रिंट रिच इन्वायरमेंट बोलते हैं। और अगर वहां पर कुछ अल्फाबेट्स, कुछ शब्द लिखे हैं जो कि बच्चे को भाषा सीखने में मदद करेगा, तो उसे हम लोग प्रिंट रिच लैंग्वेज इन्वायरमेंट कहते हैं। उसी की बात की जा रही है। तो यहां पर प्रिंटर का बात कहां से आ गया, निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए चलचित्र से प्रदर्शन। चलचित्र का मतलब क्या होता है, वीडियो प्रदर्शन की बात की जा रही है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। इसमें वीडियो प्रदर्शन का, वीडियो को रिप्रेजेंट करने का कोई भी बात नहीं होता है प्रिंट रिच एनवायरनमेंट में, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए कक्षायाम छात्रः पदार्थनम नामानि तेषामेव भाषायुमुच्चारम, यानी कि भाषा उच्चारण करने के सेंस में कहा जा रहा है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा, क्योंकि हमसे प्रिंट रिच एनवायरनमेंट में कौन सा सहायता करेगा ये हमसे पूछा जा रहा है, कौन से साधन सहायता करेंगे। यहां पर उच्चारण सहायता नहीं करेगा, यहां पर उस इन्वायरमेंट को बनाने में कौन से साधन सहायता करेंगे ये पूछा गया है। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर 1 देखिए, कक्षायाम पदार्थानाम नाम लेखनम तेषांच पदार्थेषु संलेपनम एफिक्स, यानी कि कहा जा रहा है कि कक्षा में विभिन्न पदार्थों के नाम लिखे गए हैं दीवार पर पेंटिंग करके, उन पदार्थों को एफिक्स किया गया है यानी चिपकाया गया है, यानी कि एक तरीके से उनका पेंटिंग बनाया गया, उस सेंस में कहा गया है। यही होता है प्रिंट रिच एनवायरनमेंट, यानी कि विभिन्न प्रकार के वस्तुओं के नाम लिखे गए हैं, वो भाषा को सीखने में मदद कर रहे हैं। ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था पाठ्यचर्यांतर्गतम भाषा शिक्षणम अस्ति, यानी कि पाठ्यचर्या के अंतर्गत भाषा शिक्षण क्या है। ध्यान से समझिएगा, जो कुछ भी बच्चे को कोई भी एक तरीके से उसके पाठ्यचर्या में जितने भी सब्जेक्ट बताए जाते हैं या फिर जो कुछ भी गतिविधि बच्चे को कराई जाती है, जैसे कि मान लीजिए बच्चा कोई एक्टिविटी कर रहा है, कोई गतिविधि कर रहा है इस समूह में रह करके, तो उस दौरान गतिविधि के दौरान भी बच्चे को लैंग्वेज का इनपुट दिया जाता है ताकि बच्चा लैंग्वेज को सीख पाए। इसी को हम लोग कहते हैं पाठ्यचर्या के अंतर्गत भाषा शिक्षण, यानी कि कोई भी एक्टिविटी बच्चे के द्वारा किया जा रहा है तो उसमें भाषा सीखने में उसको मदद किया जाना ही भाषा का शिक्षण कहा जाता है। ठीक है, यानी कि देखिए ऑप्शन नंबर 1 में इसी की बात की गई है, वस्तु विषय यानी कंटेंट कक्षायाम भाषा शिक्षणम, यानी कि जो कुछ भी एक्टिविटी की जा रही है, चाहे विषय वस्तु कुछ भी पढ़ाया जा रहा है, चाहे विज्ञान ही क्यों ना पढ़ाया जा रहा हो, तो विज्ञान में तो लैंग्वेज आएगा नहीं, विज्ञान लैंग्वेज तो बच्चे को हिंदी या फिर इंग्लिश के माध्यम से पढ़ाया जाएगा ना, लेकिन विज्ञान जब बच्चे को पढ़ाया जा रहा है तो उस लैंग्वेज के माध्यम से कहीं ना कहीं भाषा सिखाने के लिए उसको इनपुट दिया जाता है। और भले ही वो विज्ञान पढ़ रहा है लेकिन भाषा के माध्यम से ही पढ़ेगा, यानी भाषा को भी वो सीख रहा है और साथ ही साथ कंटेंट को भी सीख रहा है, विषय वस्तु को भी सीख रहा है, यानी विज्ञान को भी सीख रहा है। ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषाधिगमस्य विषय निम्नलिखितेषु किम सत्यम नास्ति, यानी कि हमसे ये पूछा जा रहा है कि भाषा के अधिगम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है, यानी कि निगेटिव सेंस में पूछा जा रहा है। ठीक है, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला दिया गया, यदि भाषायाः सह प्रचुरः संपर्कः स्यात् तदा सर्वे छात्राः सुगमतया भाषां शिक्षितुम् अर्हन्ति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि अगर प्रचुर मात्रा में बच्चे को जिस लैंग्वेज को सिखाना है अगर उसके संपर्क में लाया जाए तो बच्चे सुगमता से यानी आसानी से उस भाषा को सीख सकते हैं। बिल्कुल सही बात है। टारगेट लैंग्वेज को सिखाने के लिए जो डायरेक्ट मेथड होता है वो क्या करता है, बच्चे को एक तरीके से वही टारगेट लैंग्वेज में ही कम्युनिकेट करने का अवसर दिया जाता है, यानी वो प्रचुर मात्रा में उसके संपर्क में आ रहा है, यानी कि संपर्क में आने से भी भाषा को सीखा जा सकता है। ये विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव है, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था। दूसरा देखिए, कहा जा रहा है कि भाषा शिक्षणे कालस्य आवश्यकता वर्तते, यानी कि भाषा सीखने के लिए समय की आवश्यकता होती है। बिल्कुल सही बात है। अब ऐसा नहीं है कि पेन ड्राइव लगाइए और आप भाषा सीख जाएंगे, तो भाषा सीखने के लिए आपको समय देना पड़ेगा आप, क्योंकि भाषा का जो उच्चतम उद्देश्य होता है वो ये होता है कि हम उस टारगेट लैंग्वेज में कम्युनिकेट कर पाएं, अपने विचारों को बोल करके एक्सप्रेस कर पाएं। इसके लिए समय चाहिए, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं नेचुरल एनवायरनमेंट में कम्युनिकेशन करना होगा, तभी आप उस भाषा को सीख सकते हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है कि हमें इसके लिए समय की आवश्यकता पड़ती है, पॉजिटिव हो गया, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था। तीसरा देखिए क्या कहा जा रहा है कि भाषाधिगमस्य अर्थो अस्ति अर्थाधिगमः, यानी कि कहा जा रहा है कि भाषा सीखने का अर्थ यह है कि अर्थ का अधिगम। बिल्कुल सही बात है। किसी भी लैंग्वेज को जब हम लोग सीखते हैं तो भाषा के चार कौशल होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, जिसमें से जो रिसेप्टिव स्किल है उसका अर्थ ही ये होता है कि अर्थ को ग्रहण करना। जैसे कि आप पठन करते हैं तो पढ़ने का एक तरीके से परिभाषा क्या कहलाता है, पढ़ने का परिभाषा तो यही होता है ना कि जो भी चीज लेख है उसको पढ़ करके उसके अर्थ को हम लोग ग्रहण कर पाए। तो भाषा के चार कौशलों में से पढ़ना भी एक कौशल है, और उस कौशल के अंतर्गत ये कहा जाता है कि हम लोग किसी भी लेख को पढ़ करके अर्थ समझ पाए, यही पठन है। यानी कि कहीं ना कहीं ये अर्थ के अधिगम से संबंधित है, अर्थ निकालने से संबंधित है। इसी प्रकार से जो कुछ भी मैं बोल रहा हूँ, बोलना भी एक भाषा का कौशल है, और जो आप अपने मोबाइल में मेरी आवाज़ को इस समय सुन रहे हैं, सुनना भी भाषा का कौशल है। और आप सुन करके क्या कर रहे हैं, जो कुछ भी मैं बोल रहा हूं मेरे द्वारा बोले जा रहे शब्दों का अर्थ निकाल रहे हैं और तब समझ रहे हैं। यानी कि जो कुछ भी मैं बता रहा हूं उसका अर्थ निकालना, अर्थ का अधिगम, यही तो बोला जा रहा है कि भाषा जो होता है वो अर्थ का अधिगम होता है। बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन नंबर 3 भी यहां पर पॉजिटिव है, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर 4, ध्यान से पढ़िएगा। कहा जा रहा है कि भाषायाः शिक्षणार्थनम व्याकरण शिक्षणम आवश्यकम अस्ति, यानी कि कहा जा रहा है कि भाषा के शिक्षण के लिए व्याकरण का शिक्षण आवश्यक है। ये विकल्प निगेटिव है। क्यों निगेटिव है? डायरेक्ट मेथड क्या कहता है, ध्यान से समझिएगा। डायरेक्ट मेथड ये कहता है कि जो बच्चे को टारगेट लैंग्वेज सिखाना है उसका इन्वायरमेंट दे दिया जाए, बच्चा नेचुरल इन्वायरमेंट में उस भाषा का प्रयोग करते करते भाषा बोलना सीख जाएगा। क्योंकि भाषा का जो उच्चतम उद्देश्य होता है वो होता है कि उस भाषा में बच्चा कम्युनिकेट कर पाए, इंटरेक्शन कर पाए, बातचीत कर पाए। तो यहाँ पर टारगेट लैंग्वेज जो इंग्लिश था उसको बच्चे को ग्रामर नहीं बताया गया, बावजूद इसके टारगेट डायरेक्ट मेथड के अंतर्गत वो टारगेट लैंग्वेज को बोलना सीख जाता है। तो भाषा का उच्चतम उद्देश्य जो कम्युनिकेशन है वो तो बच्चा अचीव कर लिया, बावजूद इसके उसने कोई ग्रामर का नियम नहीं पढ़ा। यानी कि ये कहना कि भाषा शिक्षण के लिए ग्रामर सीखना आवश्यक है, ये विकल्प निगेटिव है। और चूंकि हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था, ऑप्शन नंबर 4 यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, यदि भारतीय परिवेशे कश्चित् छात्राः 12 वर्षस्य आयुषि जर्मन भाषां फ्रेंच भाषां वा शिक्षयते ता एतत् ज्ञायते। यानी कि कहा जा रहा है कि कोई भारतीय मूल का एक विद्यार्थी है जो कि 12 वर्ष की आयु में जर्मन भाषा यानी जर्मन लैंग्वेज को और फ्रेंच लैंग्वेज को सीखता है, तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, ये किस रूप में जाना जाएगा? तो इसे हम लोग भाषा का अधिगम बोलते हैं, क्योंकि 12 वर्ष बच्चे की आयु हो चुकी है। इस दौरान बच्चे ने किसी न किसी एक मदर टंग को सीख लिया होगा, यानी बच्चा किसी न किसी एक भाषा को जानता होगा, यानी उसकी मदर टंग। अब जो बच्चे की मदर टंग होती है वो उसका फर्स्ट लैंग्वेज होता है और फर्स्ट लैंग्वेज हमेशा अर्जित किया जाता है। और जो इसके बाद जो भी लैंग्वेज होगा, फर्स्ट लैंग्वेज के बाद जो भी लैंग्वेज होगा उसे अर्जन नहीं बल्कि भाषा का अधिगम बोलते हैं। देखिए भाषा का अधिगम और भाषा के अर्जन में थोड़ा सा डिफरेंस है। जब नेचुरल इन्वायरमेंट में बिना औपचारिक विधियों के माध्यम से बच्चा भाषा को बोलना सीख लिया है तो उसे हम लोग भाषा का अर्जन बोलते हैं। जैसे कि जब बच्चे का जन्म होता है परिवार में तो उसके माता पिता या फिर परिवार के सदस्यों द्वारा ग्रामर के नियम नहीं बताए जाते हैं, बावजूद इसके उनका हूबहू अनुकरण करते करते वो भाषा को सीख जाता है बोलना, इसे ही भाषा का अर्जन बोलते हैं। लेकिन जब पहली बार बच्चा विद्यालय जाता है तो कोई भी टारगेट लैंग्वेज जब इंग्लिश बच्चे को सिखाया जाएगा तो इंग्लिश के व्याकरण के नियमों के अंतर्गत उसको उस भाषा को सिखाया जाता है। यानी कि जब बच्चा औपचारिक तरीके से व्याकरण के नियमों के अंतर्गत किसी भी भाषा को सीखेगा तो उसे हम लोग भाषा का अधिगम बोलते हैं। विकल्प नंबर 1 यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, यदि कश्चिद अध्यापकः अष्टमी कक्षायां यात्रा विवरणस्य विवेचनं कृत्वा यात्रा विवरण आधारित विचारेषु विचार विमर्श कारयति यत् छात्राः यात्रा विवरणेन सहमताः सन्ति न वह वा अयम प्रयोग का कथ्यते, यानी कि कहा जा रहा है कि कोई एक अध्यापक है जो कि 8वीं कक्षा में किसी यात्रा विवरण से संबंधित विवेचना करते हैं और यात्रा के बाद छात्रों को, यात्रा पर आधारित छात्रों को विचार विमर्श करने के लिए कहते हैं। और ये जो विचार विमर्श हो रहा है ये किस प्रकार का, ये क्या प्रयोग है, ये हमसे पूछा जा रहा है, टीचर के द्वारा किया जा रहा है। तो देखिए ये बच्चे के परिवेश से बाहर का एक तरीके से परिवेश पर चर्चा की जा रही है, क्योंकि बच्चा जिस परिवेश में है अभी उस परिवेश से बाहर जाकर के उसको कहीं ना कहीं शैक्षणिक भ्रमण या फिर यात्रा पर विवरण कराया गया होगा। तो ये बच्चे के परिवेश से बाहर का है, यानी कि बहिर्परिवेशीय प्रयोग, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। विकल्प नंबर 2 सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषा वैज्ञानिकम अध्ययनम कथ्यते, यानी कि भाषा का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसे हम लोग भाषा विज्ञान कहते हैं और इसे ही अंग्रेजी में लिंग्विस्टिक बोला जाता है। ऑप्शन नंबर 1 इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषा अधिग्रहणस्य कः सिद्धान्तः एवं मन्यते यत् सर्वे मानवाः सामान्य सिद्धान्तां मानदंडं न उत्तराधिकारे अनुग्रहन्ति या भाषा स्वरूपं नियंत्रयन्ति तथा सर्वा मानव भाषाः परस्परं समानाः सन्ति। यानी कि हमसे ये पूछा जा रहा है कि भाषा अधिग्रहण का कौन सा सिद्धांत ये मानता है कि सभी मनुष्य जो होते हैं वो एक तरीके से सभी भाषाओं के जो व्याकरण होते हैं वो एक तरीके से सामान्य सिद्धांत को फॉलो करते हैं, मानदंड को फॉलो करते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ ये उनको सभी मानव के भाषाएं लगभग समान होती है, ये कौन सा सिद्धांत मानता है? तो इसे हम लोग वैश्विक व्याकरण सिद्धांत कहते हैं, यानी कि यूनिवर्सल ग्रामर थियरम कहते हैं इसे। ऑप्शन नंबर 1 इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। ये सिद्धांत किसने दिया था? ये नॉम चॉम्स्की ने दिया था। उन्होंने बताया था कि सभी भाषाओं का जो व्याकरण होता है वो लगभग समान है। जैसे हिंदी में हम संज्ञा पढ़ते हैं, अंग्रेजी में हम नाउन पढ़ते हैं, हिंदी में हम वर्ब क्रिया पढ़ते हैं, अंग्रेजी में हम वर्ब पढ़ते हैं, हिंदी में हम काल पढ़ते हैं, अंग्रेजी में हम टेंस पढ़ते हैं। यानी कि सभी भाषाओं का जो व्याकरण होता है वो लगभग समान होता है। इसी वजह से एक भाषा सीखने के बाद से दूसरी भाषा सीखने में कहीं ना कहीं बच्चे को हेल्प मिलती है, पहली भाषा उसको मदद करता है। ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, वैश्विक व्याकरण सिद्धांत इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषाधिगम संदर्भे अधोलिखितेषु कतमं कथनम सत्यमस्ति, यानी कि भाषा के अधिगम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, ये हमसे पूछा जा रहा है। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि मूल वक्तुः उच्चारणम सर्वाधिकम उपयुक्तम भवति, यानी कि मूल रूप से उच्चारण करना सबसे उपयुक्त होता है। तो भाषा अधिगम के बारे में हमसे पूछा जा रहा है, केवल उच्चारण की बात कर रहा है, विकल्प संकुचित हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। बहुभाषा शिक्षणम छात्रेषु भारो अस्ति, यानी कि जो बहुभाषिकता होती है, जो कि एनसीएफ कहता है कि बहुभाषिकता एक संसाधन के तौर पर देखता है, बहुभाषा शिक्षण, यानी कि इसमें क्या होता है कि बच्चे अपनी मातृभाषा से शुरू करके विद्यालय की औपचारिक भाषा और अन्य भाषाओं को सीखते हैं, इसे ही कहा जाता है बहुभाषा शिक्षण। तो क्या ये बच्चों पर भार होता है? नहीं होता है। अगर भार होता तो NCF 2005 और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 मल्टीपल लैंग्वेज कॉन्सेप्ट को लेकर के नहीं आती। तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, द्वितीय भाषा अधिगमः प्रथम भाषाया अनुगृह्यते, यानी कि ये कहा जा रहा है कि दूसरे भाषा के सीखने में प्रथम भाषा कहीं ना कहीं बाधा उत्पन्न करती है, इंटरफियरेंस करती है। ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। मैं आपको संस्कृत पढ़ा रहा हूं लेकिन हेल्प ले रहा हूं आपकी मदर टंग यानी आपकी मातृभाषा का प्रयोग, फर्स्ट लैंग्वेज का प्रयोग कर रहा हूं, हिंदी में आपको समझा रहा हूं। तो क्या ये आपके लिए बाधा उत्पन्न करिए? नहीं उत्पन्न करिए, कोई इंटरफियरेंस नहीं हो रहा है, बल्कि आपको मदद मिल रहा है। इस वजह से ये निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर 1 देखिए, यदि कश्चिद जनः एकास्याम भाषायाम वरीयान अध्येत्य अस्ति सह द्वितीयायाम भाषायामपि वरीयान अध्येता भवितुम अर्हति, यानी कि अगर कोई व्यक्ति या फिर बच्चा एक भाषा को सीख चुका है तो दूसरी भाषा को सीखने में उसे मदद मिलेगी। ऑप्शन नंबर 1 इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों CTET upper primary Sanskrit pedagogy के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप सीटेट अपर प्राइमरी और प्राइमरी सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपीटेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।